Hello students, welcome to VAYU Learning. तो हम पढ़ रहे हैं chapter number five morphology of flowering plants, जिसमें हमने रूट सिस्टम पढ़ा था। रूट सिस्टम में हमने तीन तरह के सिस्टम्स पढ़े थे। एक पढ़ा था हमने Tap root सिस्टम, दूसरा हमने पढ़ा था फाइब्रस रूट सिस्टम और तीसरा हमने पढ़ा था एडवेंटिशियस रूट सिस्टम। और रूट के क्या फंक्शंस होते हैं ये हमने पिछली क्लास में देखा था। अब हम आगे रूट में क्या देखेंगे आज की क्लास में कि रूट में कौन-कौन से रीजन्स होते हैं और रूट में मॉडिफिकेशन क्या होता है। ठीक है, तो मॉडिफिकेशन पढ़ेंगे रूट का और रीजन्स पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम Regions of root से। तो रीजन ऑफ रूट में हमें सबसे पहले यहाँ पर ध्यान रखना है कौन-कौन से रीजन्स होते हैं रूट में। तो पहला रीजन होता है जिसको हम बोलते हैं रूट कैप। ओके, उसके ऊपर एक रीजन आता है जिसको हम बोलते हैं रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी। उसके बाद आता है next region, region of elongation. Elongation के ऊपर एक और रीजन प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं रीजन ऑफ मैचुरेशन, और इस मैचुरेशन रीजन में ही आ जाते हैं रूट हेयर्स। अब यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे रूट कैप के बारे में। तो रूट का जो टिप होता है, इस टिप पॉइंट पे, इसको हम एपेक्स पॉइंट भी बोलते हैं, यहाँ पर एक कवर प्रेजेंट होता है, एक थिम्बल लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है और हम बोल सकते हैं एक कैप प्रेजेंट होती है। ठीक है, जो रूट को क्या करती है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है जिससे वो डैमेज ना हो। ओके, इसको ही हम बोलते हैं रूट कैप। ओके, तो रूट कैप क्या है कि यहाँ पर रूट जो है वो एपेक्स पे, टिप वाले पोर्शन पे एक थिम्बल लाइक स्ट्रक्चर जो होगा, इसको हम क्या बोल रहे हैं, कवर बोल रहे हैं और कैप बोल रहे हैं, वो इस रूट को कवर करेगी। ओके, तो इसको हम क्या बोलते हैं, पहला रीजन रूट कैप। अब इसके बाद जो है वो रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी आता है। ये मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी रीजन है, इसका मतलब यहाँ पर जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स हैं वो क्या करते हैं, वो डिवीजन करते हैं, डिवाइड करेंगे। ओके, तो अगर उनको डिवीजन करनी है तो वो सेल्स कैसे होंगे, बहुत ही स्मॉल होंगे, छोटे सेल होंगे और उनकी वॉल बहुत पतली होगी और प्रोटोप्लाज्म कैसा होगा, डेंस होगा, काफ़ी घना प्रोटोप्लाज्म होगा और यहाँ पे वो डिवाइड करते जाएँगे। ओके, तो ये रीजन हो जाएगा मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी रीजन। अब इसके ऊपर वाला रीजन जो है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि रूट का जो ग्रोथ है, उसकी जो लंबाई है वो बढ़ रही है, इसीलिए हम इस रीजन को बोलते हैं रीजन ऑफ एलोंगेशन। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर जो सेल्स होंगे वो क्या करेंगे, एलोंगेशन शुरू कर देंगे, जिससे रूट की ग्रोथ हो जाए, उसकी लेंथ जो है वो बढ़ जाए, इसीलिए इसको हम बोलते हैं रीजन ऑफ एलोंगेशन। अब इस रीजन ऑफ एलोंगेशन के बाद जो है हम देखते हैं कौन सा रीजन आता है, रीजन ऑफ मैचुरेशन। यानी यहाँ पर काम कैसा हो गया है, परमानेंट हो गया। ठीक है, डिवीजन वगैरह अब स्टॉप हो गई है। तो यहाँ पर जो एलोंगेशन जोन के या इलोंगेशन रीजन के जो सेल्स थे वो धीरे धीरे जो है वो डिफ्रेंशिएट हो गए और मैच्योर हो गए, यानी उन्होंने अपनी आइडेंटिटी गेन कर ली, यानी किसको क्या बनना है ये उनको पता चल गया और अब वो पूरी तरह से हो गए हैं मैच्योर। अब जब मैच्योर होंगे तो उनके ऊपर कुछ ना कुछ चेंजेस तो आएंगे। तो यहाँ पर क्या हुआ, जो रीजन ऑफ मैच्योरेशन था उसमें क्या हुआ, कुछ हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स का फॉर्मेशन हो गया। तो कैसे हुए ये, कुछ एपिडर्मल सेल्स थे इस रीजन ऑफ मैच्योरेशन में, इन्होंने क्या किया, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कर दिया, जिसको हमने क्या बोला, रूट हेयर्स। ओके, तो रूट हेयर्स क्या थे, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स। और ये रूट हेयर्स क्या करते हैं, वाटर को अब्जॉर्ब करते हैं, मिनरल्स को अब्जॉर्ब करते हैं सॉइल से, जिसकी हेल्प से पूरे प्लांट को जो है वो, अ, जो है ग्रो करने में न्यूट्रिशन मिलता है और ग्रोथ में हेल्प होती है। ओके, तो ये सारे रीजन्स थे रूट के। पहला रीजन हमें ध्यान रखना है रूट कैप, दूसरा रीजन हमें ध्यान रखना है मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी रीजन, तीसरा रीजन इलोंगेशन, चौथा मैचुरेशन, और उस मैचुरेशन में ही रूट हेयर्स का फॉर्मेशन हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे अब मॉडिफिकेशंस रूट की। तो मॉडिफिकेशन ऑफ रूट्स में क्या होता है कि जो Tap roots हैं और जो एडवेंटिशियस रूट्स हैं ये अपने अंदर क्या करते हैं, मॉडिफिकेशंस करते हैं। तो जिसमें हम Tap roots में देखते हैं कि जो कैरेट और टर्निप की बात करें, यानी जो गाजर और शलगम है, ये क्या करती हैं, इनको क्या करना होता है, फूड स्टोर करना होता है, इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, fleshy tap roots. Fleshy tap roots हैं ये। अगर हम शेप देखें तो जो गाजर होती है उसकी शेप कुछ इस तरह से हो जाती है, कोनिकल, है ना, इस तरह से कोनिकल हो जाती है, ऊपर से थोड़ी ब्रॉड रहती है, नीचे से ऐसी पतली सी हो जाती है, है ना। तो ये कैसी हो गई, कोनिकल शेप। क्यों हो गई इसकी शेप कोनिकल, क्योंकि इसको फूड स्टोर करना था। अब टर्निप यानी शलगम की बात करें तो शलगम जो है वो ऊपर से थोड़ी सी स्फेरिकल शेप में आती है शलगम, है ना, स्फेरिकल शेप। नीचे से क्या है, रूट निकली होती है ये शलगम के अंदर, ठीक है, नीचे से थोड़ी पतली होने लगती है, ऊपर से थोड़ी सी मोटी सी रहती है। इसको भी क्या करना होता है, फूड स्टोर करना होता है। तो ये किस तरह की रूट्स हैं, ये फ्लैशी Tap roots हैं। ओके, तो ये जो Tap roots हैं ये अपने अंदर मॉडिफिकेशन कर लेती हैं। एक का शेप कोनिकल हो गया, दूसरे का शेप स्फेरिकल हो गया। उसके बाद आती है बात जो Tap roots हैं उन्हीं में Pneumatophores आ जाते हैं। ये कैसी रूट्स हैं, इनको हम बोलते हैं रेस्पिरेटरी रूट्स। अब समझ में आ रहा है नाम से ही, रेस्पिरेटरी रूट्स हैं तो मतलब इनको क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए ताकि ये रेस्पिरेशन कर सकें। इसलिए ये रूट्स क्या होती है, ये बाहर की तरफ होती है, यानी ग्राउंड के बाहर होती है, सॉइल से ऊपर की तरफ हमें ग्रो करती हुई दिखती हैं, ऊपर वर्टिकली अपवर्ड्स देखेंगे। कहाँ देखने को मिलती हैं ये, स्वैम्पी एरियाज़ में, यानी जो थोड़ा सा भी जो दलदली इलाके होते हैं ना वहाँ पे, जैसे राइजोफोरा जो प्लांट है इसकी रूट्स इस तरह से होती है, वर्टिकली अपवर्ड जो है वो ग्राउंड के ऊपर, सॉइल के अंदर नहीं दिखेंगी, ऊपर हमें देखने को मिलेंगी, बड़ी ही हार्ड और ऊपर की तरफ हमें जो ये रूट्स देखने को मिलेंगी। ऐसा ये क्यों करती हैं, जिससे इनको क्या मिले, ऑक्सीजन मिल सके, जिसकी हेल्प से ये रेस्पिरेशन कर सके। तो इनको हम क्या बोलते हैं, रेस्पिरेटरी रूट। ये भी क्या है, Tap roots का ही मॉडिफिकेशन है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं एडवेंटिशियस रूट्स में जो मॉडिफिकेशंस होते हैं। अब एडवेंटिशियस रूट्स में मॉडिफिकेशन में यहाँ पर हम एग्जांपल ले रहे हैं किसका, स्वीट पटेटो का, ठीक है। तो जैसे हमारे पास शकरकंद है, इसमें क्या होता है, ये सूज जाती है, फूल जाती है, स्वोलन हो जाती है, स्टोर फूड। तो इसका शेप कैसा हो जाता है, स्पिंडल शेप हो जाती है। ये जो हमारी शकरकंदी होती है ये कैसी हो जाती है, स्पिंडल शेप जो है ये अटेन करती है। क्यों? क्योंकि इसको क्या करना होता है, फूड स्टोर करना होता है, इस वजह से ये फूल जाती है। ओके, तो ये एक एडवेंटिशियस रूट्स में मॉडिफिकेशन हुई। दूसरी यहाँ पर Prop root. Prop root जो है ये भी क्या है, एडवेंटिशियस रूट्स में ही मॉडिफिकेशन है। हमने पिछली क्लास में भी देखा था बनियान ट्री। बनियान ट्री जैसे हमारे पास एक ये बनियान ट्री है, इसमें यहाँ पर इसकी जो हॉरिजॉन्टल ब्रांचेज निकली हैं, जो हॉरिजॉन्टल ब्रांचेज निकली हैं ट्री की, उसमें हम क्या देखते हैं कि इन हॉरिजॉन्टल ब्रांचेस से रूट्स जो हैं वो लटक रही हैं, एरियल रूट्स जो हैं वो लटक रही हैं टुवर्ड्स द सॉइल, और हम कह सकते हैं ग्राउंड की तरफ इनकी ग्रोथ हो रही है, वर्टिकली ग्रो कर रही हैं। तो इस तरह की रूट्स जो हैं इनको हम क्या बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं Prop roots. और ये भी क्या है, एडवेंटिशियस रूट्स की ही टाइप है और हम कह सकते हैं मॉडिफिकेशन है। नेक्स्ट हम देखते हैं slilt root. Slilt root जो है इसमें, slilt root में हम क्या देखेंगे, हाँ slilt root में हम क्या देखते हैं कि जो मेज़ और शुगर केन है इसमें हमें देखने को मिलती हैं। जैसे मेज़ की हम बात करें या शुगर केन की हम बात करते हैं, इसमें हम देखते हैं कि देखो ये स्टेम है शुगर केन का, यहाँ पर ये नोड प्रेजेंट है, यहाँ पर ये नोड प्रेजेंट, ठीक है। तो जो लोअर नोड होता है स्टेम का, उसमें जो है वो रूट्स जो है वो ग्रो कर जाती है यहाँ पर, ठीक है। इस तरह से ऐसे रूट्स निकली होती हैं, जिससे क्या करेंगी, ये सपोर्ट प्रोवाइड करेंगी ग्राउंड पे। ओके, तो इस तरह की रूट्स को हम बोलते हैं slilt roots. ये भी क्या है, एडवेंटिशियस रूट्स की ही एक टाइप है और हम कह सकते हैं इसमें मॉडिफिकेशन हो गई तो बन गई slilt root, हमने इनको नाम दे दिया, ठीक है। तो ये क्या करती है, सपोर्ट देती हैं इसको। तो देखो हमने आज की क्लास में हमने क्या देखा, मॉडिफिकेशंस ऑफ रूट देखा और Regions of root देखा। नेक्स्ट क्लास में हम स्टेम के बारे में बात करेंगे।